हेलो दोस्तों, आप वेलकम टू माय चैनल. इस वीडियो में हम देखने वाले हैं stable and unstable system. देखिए क्या होता है stable and unstable system. अगर हम किसी सिस्टम को फाइनाइट इनपुट या फिर बाउंडेड इनपुट देते हैं, अगर आउटपुट भी उसका स्टेबल आता है यानी आउटपुट फाइनाइट आता है या बाउंडेड आता है, तो उस सिस्टम को हम कहते हैं स्टेबल। अनस्टेबल सिस्टम में क्या क्या होगा, अगर इनपुट हम बाउंडेड दे रहे हैं और आउटपुट हमारा अनबाउंडेड आ जाए यानी इनफाइनाइट आ जाए, तो ऐसे सिस्टम को कहते हैं हम अनस्टेबल सिस्टम। तो स्टेबल सिस्टम की डेफिनेशन क्या हो जाएगी, स्टेबल सिस्टम क्या होते हैं, if a system gives bounded output, bounded यानी finite, bounded output for finite input, finite का हो या बाउंडेड का हो, ठीक है, बाउंडेड इनपुट यानी फाइनाइट इनपुट देने पे फाइनाइट ही आउटपुट आ रहा है, तो ऐसे सिस्टम को कहते हैं देन सिस्टम इज स्टेबल। ठीक है, सिस्टम क्या होगा हमारा, स्टेबल होगा। अनस्टेबल में क्या हो जाएगा, फाइनाइट तो इनपुट दिया था लेकिन आउटपुट क्या आ गया, अनस्टेबल, वो यानी इनफाइनाइट आ गया। If a system gives unbounded unbounded output for bounded input, then system is unstable. ठीक है, तो हम अगर फाइनाइट या बाउंडेड इनपुट देते हैं, आउटपुट बाउंडेड आता है तो हम कहते हैं स्टेबल, अदरवाइज अनस्टेबल। इससे रिलेटेड क्वेश्चन करते हैं। देखिए हमें बताना कि सिस्टम स्टेबल है और अनस्टेबल है। यहाँ पे देखिए, अगर यहाँ पे क्या एक्स टी, एक्स टी हमारा बाउंडेड रहेगा हमेशा, है ना, बाउंडेड यानी फाइनाइट रहेगा। अगर ये फाइनाइट वैल्यू है, साइन की की जो वैल्यू होगी कहाँ से कहाँ तक रहेगी, साइन की जो वैल्यू देगा माइनस वन से लेके वन के बीच में रहेगी, माइनस वन से वन के बीच में एक फाइनाइट वैल्यू रहती है ना, अगर मतलब इनफाइनाइट नहीं आएगी, इनफाइनाइट नहीं आएगी तो सिस्टम क्या हो जाएगा मेरा, स्टेबल। ठीक है, बस इतना देखना था। नेक्स्ट Y n equals to a x n plus six, six कैसा है, कांस्टेंट, यानी ये क्या फाइनाइट, ए, ए कांस्टेंट, ये भी, ये भी क्या है फाइनाइट, एक्स एन ये भी, ये भी क्या है बाउंडेड यानी फाइनाइट, तो फाइनाइट इंटू फाइनाइट फाइनाइट हुआ प्लस फाइनाइट, तो फाइनाइट रहा, तो, तो आउटपुट कैसा आ गया हमारा फाइनाइट, तो सिस्टम कैसा हो जाएगा stable. Next y t equals to e की पावर एक्स टी, तो ई की पावर एक्स टी है हमारा, ई की पावर कुछ फाइनाइट वैल्यू, ठीक है, या बाउंडेड इनपुट, और ये फाइनाइट वैल्यू है तो ई की पावर होती है टू पॉइंट सेवन वन की पावर फाइनाइट वैल्यू, और यहाँ पर टू की पावर सेवन फाइव की वैल्यू फाइनाइट दे रहे हैं तो ये सब क्या देगा फाइनाइट आएगा, मतलब कुछ ना कुछ तो वैल्यू आएगी उसकी, इनफाइनाइट नहीं आएगी मगर। तो ऐसे सिस्टम, इस सिस्टम को क्या बोलेंगे हम, स्टेबल सिस्टम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, y t equals to minus infinity to infinity x tau cos की cos three tau d tau. तो ये पहले क्या करना पड़ेगा, हमें देखना पड़ेगा पूरा सॉल्व करके कि ये स्टेबल है या नहीं। देखिए यहाँ पे तो अभी अब नहीं बता सकते क्योंकि इंटीग्रेशन आ रहा है, इंटीग्रेशन नहीं होता तो हम आसानी से बता देते, ठीक है, क्योंकि इसकी वैल्यू माइनस वन से वन के बीच में रहने वाली थी, ये फाइनाइट थी अगर इंटीग्रेशन नहीं होता तो। लेकिन यहाँ पे इंटीग्रेशन आ गया, इंटीग्रेशन की वजह से देखते हैं क्या चेंज आता है। मान लो एक्स टी तो एक बाउंडेड इनपुट होता है, मान लो let x x tau is equal to cos three tau हमने मान लिया, ये क्या है बाउंडेड इनपुट है, है ना, है ये बाउंडेड इनपुट। बाउंडेड इनपुट क्यों है, क्योंकि कोस थ्री टो की जो वैल्यू होगी माइनस वन से वन के बीच में वैल्यू आएगी। <coughs> तो ये बाउंडेड इनपुट ले लिया, इसमें लगाओ इसको minus infinity to t cos three tau into cos three tau d tau, तो ये माइनस इन्फिनिटी टू टी कितना हो जाएगा cos square three tau d tau. अगर मैं इसको लिखता हूँ तो ये किस टाइप का हो जाएगा, वन प्लस कोस, अगर यहाँ पे टी है तो यहाँ पे कितना आ जाएगा six tau upon two d tau, ठीक है। तो इसको मैं वन बाई टू को बाहर ले रहा हूँ और इसका क्या करता हूँ इंटीग्रेशन, तो वन का हो जाएगा टी, कोस का हो जाएगा साइन सिक्स टो अपॉन, ये सॉरी टो आएगा यहाँ पे, टो के रेस्पेक्ट में कर रहे हैं, अपॉन सिक्स, तो माइनस इन्फिनिटी टू टी, इस लिमिट को लगाओ कितना आएगा ये? One by two t sine six t upon six, infinity लगाओ, minus infinity, sine minus infinity कहाँ से कहाँ तक होगा? अगर यहाँ पे मैं लगाता हूँ sine minus infinity upon six, इसकी वैल्यू होगी माइनस वन से वन के बीच में, ठीक है, माइनस वन से वन के बीच में ये होगा इनफाइनाइट। किसी में अगर इनफाइनाइट जोड़ूं तो हमारा जो आउटपुट होता है कितना हो जाता है, इनफाइनाइट। अगर फाइनाइट इनपुट देने पे, बाउंडेड इनपुट देने पे ये क्या आ रहा है, unbounded output, unbounded output, then system क्या हो जाएगा, अनस्टेबल सिस्टम, ठीक है। Next y n equals to e की power log e mod of x n. अब देखिए यहाँ पे कैसे करेंगे। पहली बात तो ई की पावर में अगर लॉग ई होता तो क्या होता, उसकी वैल्यू लॉग हट जाता, ठीक है, ई की पावर में लॉग आता तो हट जाता, तो ये क्या जो पावर होगी बस वो बचेगी, ठीक है। अगर मैं दे रहा हूँ बाउंडेड इनपुट, उसका अ-, अगर मैं बाउंडेड इनपुट दे रहा हूँ यानी फाइनाइट वैल्यू दे रहा हूँ, फाइनाइट वैल्यू ऑफ, अ, इनपुट दे रहा हूँ, तो मेरा आउटपुट भी क्या रहेगा, हमेशा फाइनाइट रहेगा, उसकी वैल्यू मोड रहेगी, तो सिस्टम क्या हो गया मेरा, स्टेबल, ठीक है। Next y n equals to n x n, इसमें क्या होगा देखिए, it is bounded. N, N क्या होता है, एन की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक हो सकती है, minus infinity to plus infinity, ठीक है, इतने तक जा सकती है। तो एन की वैल्यू अगर इनफाइनाइट होगी, इनफाइनाइट इंटू फाइनाइट, तो ये कितना हो जाएगा, अनबाउंडेड इनपुट, ठीक है। अगर एन इक्वल्स टू इनफाइनाइट हो तो ये क्या है, बाउंड फाइनाइट, तो इनफाइनाइट ही फाइनाइट से करूंगा, ये क्या हो गया इनफाइनाइट, ये क्या हो गया अनबाउंडेड, है ना, अनबाउंडेड आउटपुट। तो ये क्या सिस्टम कैसा हो गया, unstable. Next y n equals to x of minus n, देखिए जो भी मैं, अ, ये क्या, अ, इनपुट दूंगा है ना, उसकी क्या आएगी, मिरर इमेज आती चली आएगी। क्या इसका एम्पलीट्यूड पे कोई फर्क पड़ेगा, नहीं पड़ेगा। अगर कोई भी इनपुट है उसका पहले एक्स एन दिया मैंने, एक्स एन नहीं दूंगा मैं इनपुट, एक्स एन मेरा फाइनाइट है, ये क्या एक्स ओ माइनस एन, यानी जो भी इनपुट दे रहा हूँ उसकी क्या मिरर इमेज, मिरर इमेज अगर जो इनपुट इस साइड है तो उस साइड हो जाएगा, क्या वो उसकी वो का, उसका एम्पलीट्यूड का भी इनफाइनाइट होगा, यानी उसके एम्पलीट्यूड पे तो कोई फर्क पड़ेगा नहीं, और उसके एम्पलीट्यूड पे फर्क नहीं पड़ेगा, इसका मतलब आउटपुट उसका क्या कभी इनफाइनाइट नहीं होगा for finite input. Then system क्या हो जाएगा हमारा, स्टेबल सिस्टम, ठीक है, ये क्या हो जाएगा सिस्टम स्टेबल हो जाएगा, ठीक है। जो रीजन बताया मैंने उसको इसमें लिख देना। इस वीडियो में इतना ही और थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।